Muzaffarpur में पति पत्नी के बीच हुए मामूली विवाद ने पति की जान ले ली। मामला Muzaffarpur के अखाड़ा घाट पुल का है, जहां पति पत्नी ने एक साथ गंडक नदी में छलांग लगा दी। ऐसा करते देख स्थानीय लोगों ने शोर मचाया तो वहां भीड़ इकट्ठी हो गई। पुलिस के पहुंचने तक स्थानीयों ने कड़ी मशक्कत के बाद महिला को तो किसी तरह बचा लिया, लेकिन पति को बचाने में नाकाम रहे। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस एसडीआरएफ की मदद से महिला के पति की तलाश में जुटी है। इस घटना के बाद जब महिला को पति की मौत का पता चला तो वो फूट फूट कर रोने लगी। महिला का कहना है कि पति शराब पीने के लिए पैसे मांग रहा था, मना करने पर झगड़ा हुआ तो पानी में छलांग लगा दी।
हमार सारी के मोटला पुल पर झगड़ा को लगा दारू पिए खातिर पैसा ना देनी है भैया तो कूद गलिया।
कौन कौन?
हम
इसका पति था।
हैं?
ये भी कूदा और इसका पति भी कूदा।
पति भी कूद गया था।
पति डूब गया, ये बच गया।
डूब गया, ये खत्म, ये बच गया।
वहीं स्थानीयों का कहना है कि पति पत्नी का झगड़ा हुआ, जिसके बाद पत्नी ने नदी में छलांग लगा दी। उसी को बचाने के लिए पति ने भी पीछे से छलांग लगाई, लेकिन पानी में डूबने से उसकी मौत हो गई।
मियाँ बीबी झगड़ा किए, ये पैसा मांग रहा था इनका हस्बैंड दारू पीने के लिए, तो दारू पीने के लिए पैसा नहीं दिए ना, तो बोले झगड़ा करके जा रहे थे, तो बस ये पुल पर से कूद गए, इसको बचाने के लिए इसका पति कूदा, बस ये बच गया और डूब के कूद के मर गया।
ये निकल गए सही सलामत।
ये निकल गए, इनको यहाँ का लोग लोग लोकल लोग जो है लड़का लोग निकाल दिया, तैर के हेल करके निकाल दिया, और वो आगे वहाँ पर ये बैठ गया, अभी उसका लाश नहीं पता चल रहा है कहाँ पर है।
फिलहाल पुलिस और एसडीआरएफ की टीम शव की तलाश कर रही है और पति की मौत के बाद पत्नी का रो रो कर बुरा हाल है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Muzaffarpur से संतोष तिवारी की रिपोर्ट।